Start BTST trading, buy today sell tomorrow. आपको इस प्लान को कैसे ज्वाइन करना है, कितना आपको मंथली प्रॉफिट मिलेगा, कैसी आपकी इन्वेस्टमेंट लगेगी और इसमें आपकी एक्यूरेसी कितनी रहेगी, सबको डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। आप इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं और अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। Buy Today Sell Tomorrow, किसी भी स्टॉक को आज बाय करके उसको नेक्स्ट डे हम सेल करेंगे। इसमें 90 प्लस की आपको एक्यूरेसी मिलेगी। फुल डिटेल्स कैसे आपको joining, monthly profit, accuracy, daily calls calls आपको कैसे मिलेंगी, सिर्फ आप फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ से स्टार्ट कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ, फुल डिटेल उस लिंक पे जाना, क्लिक करना, अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट करना। Thank you so much. Hello friends, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आप angel broking के अंदर कैसे आप margin trading कर सकते हैं। इस margin trading में आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो उसमें आपको कितना इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, उसके बाद जो आपको लीवरेज मिलेगी वो कितनी मिलेगी, उसके बाद आप कितने दिन उसको होल्ड कर सकते हैं। holding के बाद जब आपके पास शॉर्टफॉल का मैसेज आता है तो वो किस टाइम पे आता है और हमें उससे कैसे बचना चाहिए। और सेकंड लास्ट में सबसे मेन पॉइंट आएगा कि हमें मैक्सिमम margin कितना यूज करना चाहिए जिससे कि हमारे पास शॉर्टफॉल का मैसेज ना आए, हमारे जो स्टॉक्स हैं वो कभी अपने आप angel broking की साइट से सेल ना हो। सबको डेटा आपको इस वीडियो में मिलेगी, आप वीडियो को कंटिन्यू देखना। तो सबसे पहले बात आती है कि margin trading में है क्या। हमारे पास तीन ऑप्शन होते हैं angel broking में। तो किसी भी स्टॉक को जब सर्च करते हैं, यहाँ पे मान लो टाटा मोटर्स मैंने लिया, इसका ये प्राइस चला हुआ है। सबसे पहले ऑप्शन आएगा आपके पास क्वांटिटी है, सबको पता है, प्राइस, लिमिट और मार्केट। आज हम बात करेंगे इन तीन ऑप्शन में से मेन ऑप्शन margin. अब margin में क्या आएगा, सबसे पहले जब हम इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैंने क्वांटिटी डाल दी एग्जांपल के लिए हंड्रेड क्वांटिटी, तो आप नीचे देखेंगे कि यहाँ पे अप्रोक्स रिक्वायर्ड margin कि आपको इतना margin पे करना पड़ेगा सौ क्वांटिटी टाटा मोटर्स की लेने के लिए। अगर हम 454 इसका प्राइस चला हुआ है उसको मल्टीप्लिकेशन करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे 100 से, तो इसका प्राइस आएगा 45,400। और टोटल हमें पेमेंट कितनी करनी है, सिर्फ तेरह हज़ार दो सौ सतासी रुपये। अगर आप इसको डिवाइड करेंगे 45 डिवाइड बाई तेरह टू वन एट सेवन, तो अप्रोक्स बनेगा ये 3.5। तो इसके क्या मतलब हुआ कि आप टाटा मोटर्स की जितना आपका फंड है उसके अकॉर्डिंग 3.5 एक्स्ट्रा क्वांटिटी बाय कर सकते हैं। ये लीवरेज होगी एक टाइप की, मतलब कि margin आपको एक्स्ट्रा दिया जाता है। बट इस margin के कुछ डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज ये है कि जब आप इस margin को बाय कर लेंगे margin के अंदर, दोबारा चलते हैं, यहाँ पे मैंने सौ क्वांटिटी डाली और आपने यहाँ पे margin trading कर दी। जब आप मान लो आपने हंड्रेड क्वांटिटी इसमें बाय कर ली, margin सिलेक्ट कर दिया, आपने रिक्वायर्ड margin इतना पे कर दिया, तो नेक्स्ट डे जब आप सेल करोगे इसको, क्योंकि जब आपने फुल margin हमेशा यूज़ कर लिया तो हम नेक्स्ट डे इसको सेल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अभी ये सेबी का रूल है कि आपको एक दिन वेट करना पड़ेगा। अगर आप margin फुल margin यूज़ करते किसी भी ब्रोकरेज फर्म का, तो आपको एक दिन छोड़ के उससे नेक्स्ट डे आप सेल कर सकते हैं। ये थी एक मतलब कि आप नेक्स्ट डे सेल कर सकते हैं या नहीं फुल margin लेने के बाद। आप कभी भी फुल margin यूज करने के बाद, चाहे वो फाइव टाइम्स हो, फोर टाइम्स हो, थ्री टाइम्स हो, टू टाइम्स हो, उसमें आप नेक्स्ट डे सेल करेंगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट देना पड़ेगा। वो ट्वेंटी परसेंट किस चीज़ का लगेगा, जितनी आपकी टोटल ट्रेडिंग होगी। एक एग्जांपल से समझते हैं इसी को। यहाँ पे मैंने हंड्रेड क्वांटिटी margin के अंदर टाटा मोटर्स की बाय करी, इसका टोटल प्राइस बनेगा forty five four nine zero, मतलब पैंतालीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। इसका ट्वेंटी परसेंट कितना बनेगा, आप अप्रोक्स मान लो नाइन थाउजेंड रुपीज़। जब आप उसको नेक्स्ट डे सेल करोगे margin trading में फुल margin यूज़ करने के बाद, तो नेक्स्ट डे आपको नाइन थाउजेंड रुपीज़ ऐड करने पड़ेंगे। ये हुआ एक मतलब कि आप फुल margin लेने के बाद नेक्स्ट डे उसको सेल करने के लिए जितना आपका फंड होगा उतने ही अप्रोक्स आपको ऐड करना पड़ेगा। इससे एक बेनिफिट ये होता है कि आप एक दिन नेक्स्ट डे को छोड़ के उससे अगले दिन सेल करोगे तो आपको कोई फंड इसमें ऐड नहीं करना, आप अपने जीरो फंड से भी उस स्टॉक को सेल कर पाएंगे। तो हमारे पास ऑप्शन आएगा कि नेक्स्ट डे सेल कैसे करें। बाई चांस हमें नेक्स्ट डे सेल करना हो यही हंड्रेड क्वांटिटी और हम margin trading करना चाहते हैं, तो जितना आपको margin है, देखो आपके अकाउंट में मान के चलते टेन थाउजेंड रुपीज़ है, आपको margin प्रोवाइड कर रही है थ्री पॉइंट फाइव टाइम्स, तो टोटल आपकी कितनी लिमिट हो गई थर्टी फाइव थाउजेंड्स। एक एग्जांपल लिया मैंने। तो आप थर्टी फाइव का मैक्सिमम टोटल यूज़ मत करो, जितना आपका margin है उसका फिफ्टी परसेंट यूज़ करो। तो ये बन गया आपका सत्रह पाँच सौ, मतलब कि आप अप्रोक्स सेवनटीन थाउजेंड की ट्रेडिंग करोगे तो आप नेक्स्ट डे, मतलब कि उससे नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे को बोलते हैं कि बी टी एस टी। यही होती है कि buy today sell tomorrow. जब आप किसी स्टॉक को आज बाय करके कल सेल करोगे उसको बोलते हैं बी टी एस टी, तो आप उसको सेल कर पाएंगे। तो इसमें मेन ऑप्शन क्या हुआ कि आप किसी भी स्टॉक को margin के अंदर अगर आप बी टी एस टी करना चाहते हैं, मतलब कि किसी स्टॉक को आज बाय करके कल उसको सेल करना चाहते हैं, तो आप उसका फिफ्टी परसेंट margin यूज करना। अगर आपको फोर टाइम्स मिलता है तो आप उसका टू टाइम्स यूज़ करना, फाइव टाइम्स मिलता है तो टू पॉइंट फाइव टाइम्स। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं, स्विंग का मतलब है कि आप एक दिन छोड़ के उससे अगले दिन आपको ट्रेडिंग नहीं करनी, सेल नहीं करना, उसके अलावा आप दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन कभी भी सेल करना चाहते हैं तो आप फुल margin यूज़ कर सकते हैं जितना आपको प्रोवाइड होता है। इस तरह टाटा मोटर्स में आपको थ्री पॉइंट फाइव टाइम्स margin है, तो आप फुल टाइम यूज़ कर सकते हैं स्विंग ट्रेडिंग के लिए, जिसमें एक दिन आपको छोड़ना पड़ेगा। बी टी एस टी के लिए आप इसमें अप्रोक्स वन पॉइंट फाइव टाइम इसी margin यूज़ करना।
दोबारा उसी स्क्रीन पे चलते हैं। कितना यूज़ करना, 2.5 टाइम आपको margin यूज़ करना है उस चीज़ के लिए। तो हम इस स्क्रीन पे आ गए यहाँ पे। अब हम अब चेक करेंगे कि margin trading मैंने बता दिया आपको कितना margin यूज़ करना है, कितनी आपको लीवरेज मिलेगी। लीवरेज की बात करें तो निफ्टी 50 के जो स्टॉक्स हैं उसमें आपको 5 टाइम्स फुल margin यूज़ नहीं मिलेगा, मतलब 4.85 टाइम्स आपको margin मिलता है। सबसे मैक्सिमम margin है ये। इसके अलावा आप इसके ऊपर आपको margin कहीं नहीं मिलेगा, वो भी निफ्टी 50 के स्टॉक में। निफ्टी 50 के स्टॉक्स की बात करें तो जिस तरह Reliance, TCS, Infosys, HDFC bank, उस आइसर मोटर, ब्रिटानिया, इन स्टॉक में आपको 4.85 अप्रोक्स आप इसको 5 गुना margin मान सकते हैं। उसके अलावा Tata Motors, Tata Motors, ICI bank, SBI, उसमें आपको मिला 3.5 टाइम्स। ये आपकी margin trading में लीवरेज हो चुकी, कितनी आपको लीवरेज मिलती है। BTST के लिए हमें कितना margin यूज करना चाहिए, उसके बाद स्विंग ट्रेडिंग के लिए कितना margin यूज करना चाहिए। उसके बाद बात आएगी कि आपको इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ेगा। इसका मेन यही है कि जितना आपने margin यूज करा है उसका 0.050%। एग्जाम्पल, आपने 1 लाख रुपए margin यूज़ करा है तो आपको 50 रुपीज़ पर डे आपका इंटरेस्ट जाएगा। तो एक एग्जाम्पल से लेते हैं कि आपके अकाउंट में 1 लाख रुपीज़ थे, आपने 2 टाइम्स margin यूज़ करा तो आपके 2 लाख रुपए की टोटल ट्रेडिंग बन गई। 1 लाख आपका आपका था तो इसमें कैलकुलेशन इंटरेस्ट नहीं पे हो क्योंकि आपका फंड था ये, इसको हटा के तो आपका 1 लाख रुपए एक्स्ट्रा ट्रेडिंग बनी। जब आप 1 लाख रुपए एक्स्ट्रा ट्रेडिंग पे तो 50 रुपीज़ आपका पर डे इंटरेस्ट जाएगा जितने दिन आप स्टॉक को रखोगे। और पहले 2 डेज़, फर्स्ट 2 डेज़ मतलब कि जिस दिन से आप ट्रेडिंग स्टार्ट करते हैं, जिस दिन ट्रेडिंग करी वो टी टी डेज़ होता है, उसके बाद फर्स्ट और टू, 2 दिन आपका कोई चार्ज नहीं लगेगा, ट्रेडिंग डे और फर्स्ट और टू, मतलब 3 दिन ही मान लो, जिस दिन आपने ट्रेडिंग करी उससे अगला और फिर सेकंड डे, 3 दिन आपका कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा। चौथे दिन से आपका इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा 50 रुपीज़ 1 लाख पे। जितनी आपकी लिमिट होगी, जितना आपने एक्स्ट्रा margin यूज़ करा होगा उस पर आपका इतना एक्स्ट्रा लगता रहेगा, 1 लाख पे 50 रुपये। अब ये कितने दिन हम इसको रख सकते हैं? आप मैक्सिमम 90 डेज़ Angel broking के अंदर margin trading में रख सकते हैं। जब margin इसको यूज करेंगे तो आप इसमें 90 डेज मैक्सिमम रख सकते हैं। इसकी भी एक लिमिट है, जब आप उसको 90 डेज रखेंगे तो उसी स्टॉक को आपको Pledge करना पड़ेगा। मान एग्जांपल से समझते हैं कि आपने किसी स्टॉक को margin के अंदर देखो यहाँ पे क्वांटिटी डाल के आज आपने बाय कर लिया तो 24 आवर्स जिस टाइम जिस दिन आपने बाय करा उससे अगले दिन मार्केट ओपन होने से पहले, मान लो आपने आज बाइंग करी तो कल 9 बजे से पहले, 9:15 से पहले, तो आपने इसी स्टॉक को Pledge करना पड़ेगा। आप Pledge कैसे कर पाएंगे? Pledge के लिए आपको एक लिंक आएगा आपके मैसेज पे, उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक के बाद आपके जो स्टॉक्स आपने margin में बाय करे होंगे तो आपके स्टॉक आपके शो हो जाएंगे वहाँ पे। उनको आप टिक कर देना और सबमिट कर देना। सबमिट के बाद ओटीपी आएगा तो ओटीपी आप डाल के उसको प्रोसेस करेंगे तो आपका ये Pledge हो जाएगा। उसके बाद आप इसी स्टॉक को आप 90 डेज रख सकते हैं। अगर आपने Pledge नहीं करा 24 आवर्स में तो आप फिर 7 डेज़ रख सकते हैं। दो लिमिट है Pledge के लिए 90 days, without pledge 7 days. 7 days के बाद आपका स्टॉक सेल हो जाएगा। आपने अगर Pledge नहीं करा, चाहे वो स्टॉक अपर मूवमेंट में हो या लोअर मूवमेंट में हो, 90 डेज Pledge के बाद आप उस स्टॉक को रख सकते हैं। इंटरेस्ट का आपको पता चल चुका है कितना इंटरेस्ट कितने दिन आप रख सकते हैं, कैसे आप उस स्टॉक को Pledge कर सकते हैं, कितनी आपको लीवरेज मिलती है, BTST के लिए आपको कितनी फंड यूज करना चाहिए और स्विंग के लिए आपको कितना फंड यूज करना चाहिए। अब मैसेज आता है लास्ट में एक शॉर्टफॉल, कि हमारे पास एक शॉर्टफॉल का मैसेज आता है, उससे हमें कैसे बचना चाहिए और किस टाइम पे पेमेंट करनी चाहिए। शॉर्टफॉल का मैसेज कब आता है, एक एग्जांपल से समझते हैं। आपको margin दिया यहाँ पे टाटा मोटर्स ने तेरह पाँच सौ की लिमिट बनी थी टोटल सौ क्वांटिटी पे, आपने पूरा margin यूज़ कर लिया। पूरा margin यूज़ करने के बाद कल बाई चांस से टाटा मोटर्स दो परसेंट डाउन चला गया, तो दो परसेंट जितना आपका स्टॉक था, अब एग्जांपल के लिए देखते हैं, दोबारा इसी को बाय करते हैं, कितना आपका शॉर्टफॉल आएगा। आपने सौ क्वांटिटी बाय करी और margin में आपने ट्रेडिंग करी, देखो यहाँ पे सौ क्वांटिटी margin trading, इतना आपका margin लग रहा था, आपके अकाउंट में इतना ही बैलेंस था, उतना आपने पेमेंट कर दी। उसके बाद नेक्स्ट डे बाई चांस ये दो परसेंट डाउन चला गया स्टॉक, तो आपके अकाउंट में कितना एक वो मतलब कि शॉर्टफॉल का मैसेज आएगा कि जितने भी लिमिट है इसका दो परसेंट, तेरह दो सौ सतासी का अगर आप दो परसेंट करोगे तो आपके पास में ये एक वो आएगा कि आपको इतना फंड ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ये आपका डाउन चला गया। जितना भी आप डाउन जाता जाएगा, दो की जगह तीन आएगा तो आपका फंड फिर ऐड हो जाएगा, तीन के जगह चार पे फिर फंड ऐड हो जाएगा। तो इसलिए कभी भी थोड़ा सा फंड अपने अकाउंट में बचा के रखना जितना, जिससे कि शॉर्टफॉल ना आए। शॉर्टफॉल आएगा जितना आपका स्टॉक डाउन जाएगा, एक परसेंट डाउन चला गया तो इसकी एवरेज में आपका वो फंड शॉर्टफॉल का मैसेज आ जाएगा। दो परसेंट चला गया फिर वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऐड होकर शॉर्टफॉल का मैसेज आ जाएगा। तीन परसेंट चला गया तो शॉर्टफॉल का मैसेज आ जाएगा। अब आपकी टोटल लिमिट कितनी बनी थी, मान के चला आपने सौ क्वांटिटी बाय करी margin के अंदर, तो चार सौ चौवन का एक स्टॉक है, तो इसको सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो पैंतालीस हज़ार चार सौ रुपये की आपकी ट्रेडिंग बनी। अगर ये दो परसेंट डाउन चला गया अगले दिन और आपके अकाउंट में कोई फंड नहीं है, तो इसको दो से परसेंट, दो परसेंट इसका करेंगे पैंतालीस हज़ार का, तो नौ सौ रुपये के आसपास आपका शॉर्टफॉल का मैसेज आएगा। अगर ये तीन परसेंट तो आपका ये तेरह सौ के आसपास हो जाएगा, चार परसेंट में अठारह सौ रुपये हो जाएगा। ये आपका शॉर्टफॉल मैसेज ऐसे आता रहेगा।
ये आपका शॉर्टफॉल था। ये थी margin trading full description, full knowledge. आपको कोई डाउट है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप हमारे साथ BTST trading plan में भी जुड़ सकते हैं, जिस सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ से आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। नाइन्टी प्लस की आपको एक्यूरेसी मिलेगी। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है उस वीडियो का, उस वीडियो को देखना, उस वीडियो में आपके सारे आंसर में आपको मिल जाएंगे और ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। आपके माइंड में कोई क्वेरीज हो तो उसी वीडियो में आपको पूरी नॉलेज मिल जाए कि ऐसा मुझे कॉन्टैक्ट करना है, कैसे ट्रेडिंग स्टार्ट करनी है, कितना आपको बेनिफिट मिलेगा। Thank you so much.